हेलो नमस्कार दोस्तों, आज आप पढ़ेंगे कक्षा ग्यारहवीं वार्षिक परीक्षा जो 2019-20 का बायोलॉजी जीव विज्ञान का पेपर हुआ है। इसके आप वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो यदि हम देखें पहले क्वेश्चन की बात करें, सही विकल्प चुनिए। पहला क्वेश्चन था वर्गीकरण की सबसे बड़ी इकाई है। देखिए यदि सबसे छोटी इकाई पूछा जाता तो वो जाति होता, लेकिन सबसे बड़ी इकाई जो है इन सब में से वो कौन सी है, गण। तो यहाँ पे गण राइट आंसर होता। यदि हम बात करें सेकंड क्वेश्चन की कि धनिया में किस प्रकार का पुष्पक्रम पाया जाता है, तो धनिया में जो होता है वो छत्रक, ठीक है ना, छत्रक या संयुक्त छत्रक प्रकार का जो होता है पुष्पक्रम पाया जाता है। देखिए तीसरे की यदि बात करें, निम्न में से किसमें डीएनए नहीं पाया जाता है, तो देखिए केंद्रक, हरित लवक, माइटोकॉन्ड्रिया इन तीनों में पाया जाता है, लेकिन गाल्गी राय में नहीं पाया जाता है, तो गाल्गी राय इसका सही आंसर होता। फिर अगला देखते हैं, आमाशयी रस में होते हैं, मतलब आमाशय से कौन कौन से रस निकलते हैं, तो तीन प्रकार के रस, पेप्सिन, लाइपेज और रेनिन। तो यहाँ पहला आंसर जो है इसका करेक्ट आंसर होता। फिर देखिए पांचवा, किन पत्तियों की निचली सतह पर रंध्रों की संख्या सबसे अधिक होती है, तो इसमें जो है पृष्ठधारी जो पत्तियां होती हैं उनकी निचली सतह पर जो है रंध्रों की संख्या अधिक होती है। इसके बाद देखते हैं खाली स्थान भरने थे, सही विकल्प चुनकर खाली स्थान भरने थे। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जीवधारियों की विविधता खाली स्थान कहलाती है, तो ये कहलाती है जैव विविधता। तो पहले खाली स्थान में जैव विविधता भरते। दूसरा देखते हैं सभी एक कोशिकीय एवं यूकैरियोटिक जीवों को खाली स्थान जगत में रखा गया है, तो इसका राइट आंसर था प्रोटिस्टा में रखा गया है। अगला देखते हैं कॉकरोच में उत्सर्जी पदार्थ खाली स्थान होता है, तो ये होता है यूरिक अम्ल, तो यूरिक अम्ल जो है राइट आंसर था। फिर इंसुलिन की कमी से खाली स्थान रोग होता है, तो ये मधुमेह रोग होता है। फिर यदि बात करें कि क्लोरोफिल निर्माण के लिए क्या आवश्यक है, तो ये मैग्नीशियम आवश्यक है, तो एमजी इसका राइट आंसर होता। इसके बाद यदि हम बात करें एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए, तो यहाँ पे आईसीबीएन का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो इसका फुल फॉर्म होता है आई से इंटरनेट। तो देखिए इसका जो फुल फॉर्म होता है आई से इंटरनेशनल, सी से code of international code of botanical जो है नोमेनक्लेचर इसका फुल फॉर्म था।
तो इसका फुल फॉर्म क्या था? International code of botanical nomenclature. इसके बाद अगला देखें, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो जे स्लीडेन और स्वान ने जो है, तो यहाँ पे इसका आंसर क्या था? स्लीडेन और स्वान। तो इसका आंसर आपको भरना था स्लीडेन और स्वान, इसका आंसर होता। फिर एक बीजपत्री में किस प्रकार का सिरा विन्यास पाया जाता है? तो इसमें जो है समानांतर, ठीक है ना, इसमें जो होता है समानांतर सिरा विन्यास पाया जाता है। तो यहाँ पे आप लिखते समानांतर सिरा विन्यास पाया जाता है। फिर यदि हम देखते कॉकरोच का जंतु वैज्ञानिक नाम बताइए, तो इसका था जंतु वैज्ञानिक नाम, इसका जो जंतु वैज्ञानिक नाम क्या था यहाँ पे पेरी, तो यहाँ पे आप याद रखना इसका नाम जो है अक्सर पूछा जाता है, तो पेरीप्लेनेटा, पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना, ठीक है ना, पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना जो है इसका जंतु वैज्ञानिक नाम था। इसके बाद देखिए एड्रीनल ग्रंथि से स्रावित होने वाले हार्मोन का नाम आपको बताना था, तो थायरॉक्सिन हार्मोन, तो इसका आंसर होता थायरॉक्सिन हार्मोन। इसके बाद देखें हम सही जोड़ियां बनाइए, तो सही जोड़ियों में देखिए यहाँ पे यदि हम देखें तो थाइलाकाइड जो था इसकी जो सही जोड़ी थी वो क्लोरोप्लास्ट से थी, और ऑक्सिन जो होता है वृद्धि हार्मोन होता है। तो यहाँ पे पहले की सही जोड़ी क्या हो जाती है यदि हम देखें तो इसकी क्लोरोप्लास्ट हो जाती, क्लोरोप्लास्ट। फिर ऑक्सिन की जो है वृद्धि हार्मोन होता है जो एक प्रकार का, तो यहाँ सेकंड की हो जाती जी। फिर एप्सिक अम्ल जो होता है वो वृद्धि रोधक हार्मोन होता है, तो इसकी तीसरे से सही जोड़ी हो जाती। और फिर जो लाल पेशी होती है उसमें मायोग्लोबिन पाया जाता है, तो ये चौथे का हो जाता। और ए बी रक्त समूह जो होता है सर्वग्राही होता है या सर्व अदाता भी हम कह सकते हैं, तो यहाँ पे ये पांचवे की सही जोड़ी हो जाती। तो इस प्रकार से आपके सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्न सॉल्व हो जाएंगे और आप जो है चेक कर सकते हैं कितने सही हुए हैं, आप मिलान कर सकते हैं। धन्यवाद।